बहुत टाइम लग जाता है इसको समझने में, न्यूज़ रूम में काम करते हुए, और बहुत टाइम लग जाता है कि इस मीडिया के पीछे जो बड़े-बड़े खिलाड़ी हैं उनको समझने में। तो अब जो कुछ मैं सीखा हूँ और सीखते-सीखते जिस मोड़ पे पहुँचा हूँ, मैं बहुत डरता हूँ इस Legacy media से, क्योंकि इसने अरबों भारतीयों की कितनी ही पीढ़ियों की मेहनत को बर्बाद किया है। एक अर्जित लोकतंत्र जिसको मैं बोलता हूँ, ये बहुत अर्न्ड है ना। हम पढ़े लिखे लोग हैं, हमें यूनिवर्सिटी जाने का मौका मिला, यहाँ आकर बात करने और सुनने का मौका मिला, लेकिन जो लोग आज़ादी की लड़ाई में थे, कई साल तक जेल में रहे, उनकी कई पीढ़ियाँ उनके बाद स्कूल कॉलेज नहीं जा सकी। स्वाभाविक सी बात है ना कि आप अगर आप जेल में चले जाएँ, अगर जीएन साईं बाबा की तरह इस सरकार की कृपा हो गई तो आप छः साल तो यूँ ही सड़ा दिए जाएँगे। तो क्या Legacy media इस पे बोलता है? वो तो प्रो डेमोक्रेसी भी नहीं है, वो इस लोकतंत्र का हत्यारा है। इसको आप जितना क्रूड तरीके में समझेंगे उतना ही आप इस देश का भला करेंगे। ये बात मैं किसी प्रतिक्रिया में नहीं कह रहा हूं, ये बहुत साल लग गए इस बात को समझने में कि पब्लिक के कॉन्शियस को, उसकी चेतना को खत्म करने का ये माध्यम है। ये बात फुल फॉर्म में आ गया है क्योंकि इसका कंट्रोल बहुत ज्यादा है और इससे कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि इसके पास इतना पैसा है। अभी भी ये एक इकलौता प्रोफेशन है इस दुनिया का। एक सर्जन को भी आप सर्जन की फीस देते हैं इसलिए कि वो बेस्ट सर्जन होता है, लेकिन आप गोदी मीडिया को ऐड क्यों देते हैं? तो जर्नलिज्म नहीं करने के लिए जर्नलिज्म के नाम पे हजारों करोड़ ऐड दिए जा रहे हैं। तो वैसे लोग तो आवारा होंगे ना, उनको क्या फर्क पड़ता है कि कोई यूट्यूब में क्या बना रहा है या कोई स्टोरी क्या कर रहा है। तो इस Legacy media को अब आप यूँ समझिए कि उसने अपना जो एक्सपीरियंस हासिल किया, मेरा एक्सपीरियंस अभिनंदन क्या था वो उतना मैटर नहीं करता, लेकिन इस 70-75 साल में जो इस Legacy media ने जो एक्सपीरियंस जनता के बीच में रहकर और स्टेट और कॉर्पोरेट के बीच में रहकर हासिल किया है, वो ये हासिल किया है कि अगर वो चाह ले, उसे ऐसा लगता है तो इस देश की डेमोक्रेसी का मर्डर वो सबके सामने सबको बिठा के कर सकता है।